हेलो फ्रेंड्स, बरसाना किचन में आप सबका स्वागत है। तो आज का स्पॉन्ज कलर देखकर क्या लग रहा है कि बर्थडे गर्ल होगी या बर्थडे बॉय? तो जी हाँ, ये बर्थडे गर्ल का ही केक है, इसलिए इसका कलर कॉम्बिनेशन मैंने पिंक ही रखा है। पिंक तो <laughs> ऑलवेज़ फेवरेट रहता है लड़कियों का। तो ये जिन्हें केक देना था उन्हें छोटा सा एंड सुंदर केक चाहिए था। उन्होंने मुझे एक पिक दिखाया और कहा कि ऐसा खड़ा केक बन जाएगा क्या? <laughs> तो मैंने कहा जी हाँ, बिल्कुल बन जाएगा। इसे टॉप फॉरवर्ड केक कहते हैं, इसे मतलब खड़ा कर देते हैं तो इसे टॉप फॉरवर्ड केक कहा जाता है। तो बस मैंने पूरी कोशिश की है इसे बनाने की, बट रियली गाइस बहुत दिक्कत आ रही थी इसे केक बोर्ड पर ट्रांसफ़र करने में, बहुत दिक्कत आ रही थी क्योंकि ये मेरा फर्स्ट केक ऑर्डर था इस टाइप का। तो पर बन गया था जैसे तैसे। फाइनल लुक इसका बहुत ही एलिगेंट था, बहुत अच्छा आ रहा था। पर उन्हें इसके अंदर कोई फ्लेवर नहीं चाहिए था, ठीक है, कोई सा भी क्रश नहीं चाहिए था, ना पाइनएप्पल फ्लेवर चाहिए था उन्हें, कोई सा भी क्रश उस, उसमें ऐड नहीं करना था, उनका ऐसा डिमांड था, ठीक। तो मैंने इसके अंदर सिर्फ इसके स्पॉन्ज में ही मिक्स फ्रूट एसेंस ऐड किया था। इसका इतना माइंड ब्लोइंग फ्लेवर आता है ना, इतना अमेजिंग आता है, आप एक बार ज़रूर टेस्ट कीजिएगा घर पर बनाकर, बहुत प्यारा आता है। तो बस इसका क्रम कोटिंग किया। सबसे पहले मैंने इसकी पहली लेयर इस क्रम कोटिंग की, फिर उसके बाद मैंने इसके ऊपर फाइनल कोट किया। आप भी पहले क्रीम की पतली लेयर से केक पर क्रम कोटिंग किया कीजिए, उसके बाद ही फाइनल कोटिंग किया कीजिए। इससे क्या होगा कि हमारे केक पर अच्छी सी फिनिशिंग आएगी और बहुत सुंदर सा दिखेगा। पानी को के अंदर नाइफ़ को थोड़ा सा ले लेकर पोंछ कर उसके बाद ही आप इसे थोड़ा सा फिनिशिंग दीजिए, बहुत अच्छे से आती है। तो यहाँ पर अब मैंने ये केक की कटिंग कर ली है। कुछ इस तरीके से काटना है आपको केक को। और इसके ऊपर फिर मैंने ये पिंक कलर का थोड़ा सा शेड दे दिया था। मैं यहाँ पर थोड़ा सा शेडेड चाह रही थी कि इसके ऊपर थोड़ा सा शेड आ जाए, लेकिन ये बाद में बिगड़ गया था इसका शेड। फिर मैंने वापस इसके ऊपर थोड़ा सा वाइट कलर लगाया, उससे फिर थोड़ा सा थोड़ा सा शेड अच्छा आ गया था, ठीक ठाक था। फिर मैंने यहाँ पर पीछे की तरफ देख रहे हैं ना, तो ये इसको भी कवर करना था। तो सबसे पहले तो मैंने इसके ऊपर चॉकलेट गनाश लगाया था, वाइट चॉकलेट गनाश लगाया था पहली लेयर। उसके बाद फिर मैंने इसे क्रीम से पूरा कवर किया। तो ये कुछ इस तरीके से इसका लुक दिख रहा था। अब इसके ऊपर हम डिज़ाइन बना लेंगे। तो ये देखिए, पहले आप देख रहे थे ना कि डार्क शेड था, मैंने लाइट दे दिया था इसके ऊपर। फिर इसके ऊपर मैंने ये स्टार नोज़ल से बड़ी वाली स्टार नोज़ल ली, उससे मैंने इसके ऊपर ये फ्लावर बना दिए थे पिंक कलर से। मुझे पूरा पिंक ही थीम रखना था इसके ऊपर।
आगे देखना आप, ये केक को मैंने बिगाड़ भी चुकी थी, पहले बनाते बनाते बिगड़ गया था, फिर उसे सुधारते सुधारते सुधार दिया था। तो यहाँ पर ये देख रहे हैं ना, ये वाइट कलर का नोज़ल, ये जो वाइट कलर का फ्लावर दिख रहा है, ये आर्टिफिशियल फ्लावर है, एडिबल नहीं है। तो ये यहाँ पर लगा दिया था। उसके बाद फिर मैंने छोटे छोटे से स्टार लगा दिए थे, यहाँ पर स्टार बना दिए थे। तो ये कुछ इस तरीके से दिख रहा था। उसके बाद मैंने क्या किया था ना कि जो पीछे की तरफ आप देख रहे हैं ना, पीछे की तरफ जो सी शेप दिख रहा है, इसके ऊपर मैंने ये ऐसे छोटे छोटे से स्टार बना दिए थे। तो मतलब मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था, बाद में देखने के बाद इसका लुक बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था। देखिए ये स्टार दिख रहे हैं ना पीछे, ऐसे कुछ इस तरीके से मैंने इसका पहले ऐसा लुक दिया था, लेकिन मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा तो फिर मैंने ये निकाल दिया था। उसके बाद मैंने ये वाइट कलर के सिल्वर मोती इसके ऊपर स्प्रिंकल किए, तब भी मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था। तो फिर उसके बाद मैंने क्या किया कि थोड़ा सा जो गोल्डन स्प्रे कलर आता है वो मैंने थोड़ा सा इसके ऊपर डस्ट किया। चॉकलेट गनाश था तो चॉकलेट गनाश की ड्रिप मैंने इसके ऊपर डाली, तब जाके ये इतना सुंदर लग रहा था। तो अगर आपको ये केक का फाइनल लुक अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए।